हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सभी का आपके स्टूडियो चैनल पर। इसका नाम है Ankit Singh. जैसे कि आप सभी को होता है, मेरा भी नाम अंकित। और गाइस, जब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। और अगर आप BOARD EXAM 2022 के स्टूडेंट हो, ऑल इंडिया बोर्ड किसी बोर्ड से, तो आपके रिगार्डिंग एक अपडेट दे दूँ यार। उसके पहले बता दूँ, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करो यार, अपना सपोर्ट पूरा दिखाओ। तो देखो यार, BOARD EXAM 2022, देखो कल जो SUPREME COURT में हमारी HEARING होने वाली है और Cbse जो है अपोज करने वाला है, पर Cbse अगर अपोजिशन अपोज करते करते वक्त अगर ये बातें ध्यान में रखे, जैसे कल अगर बोर्ड हमारी परेशानियों को समझकर, कौन सा बोर्ड, क्योंकि कल तो Cbse की देख रहे हैं, तो Cbse बोर्ड हमारी परेशानियों को समझकर अगर कोई आर्ग्यूमेंट नहीं करेगा तो गुड न्यूज़ मिल सकती है। तो हमारी परेशानी क्या थी, पूरे साल हमने क्या क्या प्रॉब्लम फेस किया, ये जो मैंने कुछ प्रॉब्लम यहाँ पर लिखे हैं, इसको छोड़कर आपने कौन से कौन से प्रॉब्लम फेस किया है यार, वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना। तो देखो, प्रॉब्लम फेस बाय स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट के पास, मैं नहीं कह रहा हर स्टूडेंट, बहुत सारे स्टूडेंट के पास फ़ोन नहीं थे, no phones. Second, poor internet connectivity, internet connectivity यानी कि आ, किसी के पास वाईफाई नहीं था, किसी के पास आ, इनका नेट जो था अच्छा नहीं चलता था, बहुत से प्रॉब्लम। कंसेप्चुअल प्रॉब्लम, टीचर ने जो सिखाया वो इतने अच्छे से समझ में नहीं आया, क्योंकि ऑब्वियसली यार आ, जो ऑनलाइन लेक्चर में थोड़ा कम समझ में आता है, ये बात तो माननी पड़ेगी, ये तो फिक्स है। No doubt clear, doubt clear करने के लिए उतने सेशन नहीं होते थे, जो लेक्चर होता था उसमें इतने सारे स्टूडेंट होते थे और मतलब उतना डिस्टर्बेंस सब, तो डाउट भी अच्छे से क्लियर नहीं हुए। फिर आता है एग्जाम फियर, पिछले दो साल से जो है स्टूडेंट ने एग्जाम नहीं दिए हैं, जो भी एग्जाम दिए हैं ऑनलाइन दिए हैं, तो ऑनलाइन एग्जाम के बदले अगर ऑनलाइन एग्जाम लेते फाइनल भी तो स्टूडेंट आर्ग्यू नहीं करते, तो एग्जाम भी दो साल से नहीं दिए हैं, तो इसलिए वो एक अलग फियर है एग्जाम का। तो if Cbse board will keep this problem in mind and then oppose the decision taken by student, तो अगर Cbse इस चीज़ों को दिमाग में रखे, उसके बाद भी अगर स्टूडेंट के डिसीजन को अपोज करे, यानी कि जो स्टूडेंट मांग कर रहे हैं कि एग्जाम जो है जो internal assessment होना चाहिए, अगर उस तब Cbse मतलब हमारी बातों को अगर इसके इतनी सब प्रॉब्लम होने के बाद भी अगर वो आर्ग्यू करेगा तो शायद फिर हम कुछ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि देख सकते हो स्टूडेंट ने पूरे साल बहुत प्रॉब्लम हुआ और ये बात सारे टीचर सारे बोर्ड सबको पता है कि ये प्रॉब्लम्स थे, तो ये प्रॉब्लम छुपाने वाले नहीं है और ना ही ये कोई झूठ बोल रहा है, ठीक है। तो चलो देखते हैं कल क्या होता है, जो भी होगा सब देखा जाएगा। वीडियो पसंद आती है वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो यार। वीडियो एंड करता हूँ, थैंक यू.